कल्पधाम बिल्लर्स इवं डैबलपर्स की सांदार पेशकस अब आपके शागर सहर के बीचों भी वह भी सर्व सुभीदायुक आबास फ्लेट इवं प्लॉट बुकिंग के लिए संपर्क करें अंकुर चौरसिया पुर्शोत्तम चौरसिया मत्यप्रदेश के इंदोर में प्यार और लूट का एक जीवो करीब मामला सामने आया है इस मामले में एक तरफ वाइफ्रेंड लोगों को लूटता है और दूसरी तरफ उसके पकड़े जाने पर उसकी गल्फ्रेंड ब्याज पर बजार से रूपे लेती है और उसे छुडब इसके बाद वाइफ्रेंड फिर से इस ब्याज और कर्जा चुकाने के लिए लूट करता है और उसके बाद फिर गल्फ्रेंड पुलिस थाने जाती है और रहम की भीग मांका जमानत करा देती है इस अजीवो करी मामले का खुला सा उस बक्त हुआ जब बजयनगर पुलिस सुकवार देर रात एक बदमास को पकड़ लिया बजयनगर थाना प्रभारी तहजीब काजी के मतावे इलाके में लूट की गटनाओं को लेकर पुलिस चंता में थी इसलिए लुटेरों को पकड़ने के लिए मुखमरों को वेक्ट्यों किया गया था लेकिन ने इस से भी जब कोई सफलता हाथ नहीं लगी तो दूसरा उफाय किया गया पुलिस ने अन आरोपियों के रिकार्ट खंगाले जो जेल गए थे बजयनगर के उन लुटेरों की लिफ्ट नकाली गए जो सिर्फ महेंगे मुवाइल लूटते थे इस दोरान पता चला की 22 साल का बदमास बिसाल नौनिया हाल में ही जमानत पर छूटा है इस आरोपी पर पलासिया लसूरिया और हीरा नगर सहित कई थानों में आठ से जद अमामले दर्ज हैं पुलिस ने बिसाल को दुवारा हिरासत में लेकर पूस्टाच की उसने वताया कि उसने कुछ दिनों पहली ड़केती क साजसरची थी इसी आरोप में वो कुछ दिनों से जेल में था पता चला कि उसकी जमानत उसकी गलफ्रेंड ने कराई थी उसने जमानत के लिए लोगों से 40,000 रुपे भी बियाज पर उदार लिये थे इधर जमानत मिलने में लंबा समय लग रहा था और लोग गलफ्रेंड को परिसान कर रहे थे इसी लिए जेल से बाहर आते ही बिसाल फिर लोगों को लूटने लगा बिसाल ने पुलिस को बताया कि जब भी पुलिस उसे पकरती है तो गलफ्रेंड उसे छोड़ाने के लिए थाने पहुंच जाती है वह पुलिस अदिकारियों से रहम की भीक मानत कि बिसाल का ये अफराद आख रही है इसके लिए उसे छोड़ दो वह पुलिस से कहती कि मैं हद से जादा रुफ्या उधाल ले चुकी हूं अब लोग मुझे परिसान करने लगे है फिलहाल पुलिस ने बिसाल को फिर से गरबतार कर लिया है और अब बिसाल सलाखों के ती इछे हैं खबार एक्सप्रेस निउस की ब्यूरो रपोर्ट तीस पच्चीस संतानवे चतीस